Mokshada ekadashi vrat katha. मार्गशीर्ष मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को ही मोक्षदा एकादशी कहते हैं, जो कि इस वर्ष 4 दिसंबर 2022 को पड़ रही है। इस एकादशी वाले दिन भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा का विधान होता है, क्योंकि इसी दिन भगवान कृष्ण जी ने द्वापर युग में महाभारत युद्ध प्रारंभ होने से पहले गांडीवधारी अर्जुन को श्रीमद् भगवद गीता का उपदेश दिया था, जिस कारण इस दिन व्रत रखने वाले स्त्री व पुरुष को गीता का पाठ करना अति आवश्यक है। यदि आप भी मोक्षदा एकादशी का व्रत रखते हैं तो पूजा विधि को सुनकर आप अपना व्रत पूर्ण कर सकते हैं। मोक्षदा एकादशी व्रत का महत्व। मोक्षदा एकादशी वैसे तो नाम से ही पता चल रहा है कि इस एकादशी का व्रत रखने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। आपको बता दें, मार्गशीर्ष महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोक्षदा एकादशी कहते हैं तथा भारत के कई राज्यों में इसे बैकुंठ एकादशी के नाम से जानते हैं। मान्यताओं के अनुसार जो कोई स्त्री व पुरुष पूरी श्रद्धा व लग्न के साथ मोक्षदा ग्यारस का व्रत करता है, उसको जन्म व मृत्यु की जीवन चक्र से मुक्ति मिल जाती है और वह सदैव भगवान की श्री चरणों में स्थान प्राप्त कर लेता है। कहा जाता है कि इस व्रत को रखने से अपने पूर्वजों, पितरों की आत्मा का शांति मिलती है तथा उनको इस जीवन से मुक्ति मिलकर पुनः नया जीवन धारण करते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान श्री कृष्ण जी ने महाभारत युद्ध से पहले मोहित हुए अर्जुन को श्रीमद् भगवद गीता का उपदेश दिया था, तो इसी कारण व्रत वाले दिन भगवान श्री कृष्ण को स्मरण व गीता का पाठ करना चाहिए। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कर्मयोग पर विशेष बल दिया है और आत्मा को अजरमर अविनाशी बताया है। जिस प्रकार मनुष्य पुराने कपड़ों को उतारकर नए कपड़े धारण कर लेता है, उसी प्रकार आत्मा भी जर्जर शरीर को छोड़कर नया शरीर धारण करती है। इस व्रत वाले दिन मिथ्या भाषण, चुगली तथा अन्य दुष्कर्मों को त्याग कर सद्गुण अपनाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। मोक्षदा एकादशी व्रत पूजा विधि। मोक्षदा एकादशी का व्रत रखने वाले सभी व्यक्तियों को प्रात जल्दी उठकर स्नान आदि से मुक्त होकर साफ वस्त्र धारण करने चाहिए, जिसके बाद भगवान सत्यनारायण का जल चढ़ाकर पीपल व तुलसी के पेड़ में भी पानी चढ़ाए। इसके बाद अपने घर के मंदिर की साफ सफाई करे और गंगाजल के छिड़ाव करे और मंदिर को पवित्र करे। अब इसके बाद भगवान श्री कृष्ण, विष्णु जी की मूर्ति को स्नान करा के अभिषेक करे तथा रौली, मौली, चावल, चंदन, अक्षत, नैवेद्य, पुष्प, फल आदि अर्पित करके विधिवत रूप से पूजा करे। ध्यान रहे, पूजा में तुलसी दल जरूर चढ़ाए। पूजा के बाद mokshada ekadashi vrat katha सुने और आरती करे, जिसके बाद भगवान को प्रसाद चढ़ाए।
दूसरे दिन स्नान आदि से मुक्त होकर किसी ब्राह्मण को भोजन करा के यथाशक्ति दान दक्षिणा देकर विदा करे, जिसके बाद एक रोटी में चीनी, चावल व तुलसी का पत्ता डालकर गाय को खिलाकर उसके बाद स्वयं भोजन ग्रहण करे। आपको बता दें, मार्गशीर्ष के महीने में आने वाली एकादशी मोक्षदा एकादशी को मोक्षदायिनी एकादशी भी कहते हैं और हिंदू धर्म में तो इसे पितरों को मोक्ष दिलाने वाली एकादशी अर्थात ग्यारस कहा जाता है। कहा जाता है यदि कोई व्यक्ति अपने पूर्वजों के लिए मोक्षदा एकादशी का व्रत रखता है तो उसे मोक्ष मिल जाती है, अत वह जीवन के इस जन्म व मृत्यु चक्र से मुक्त हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण जी धर्मराज युधिष्ठिर को मोक्षदा एकादशी का महत्व विस्तार से समझाते हैं और कहते हैं, हे वत्स, यदि यह एकादशी पुण्य फल देने वाली है, जो कोई इसे सच्चे मनोबल से करेगा उसके सभी कष्ट दूर हो जाएंगे और वह अंत को मेरे धाम को प्राप्त होगा। कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध के समय भगवान श्री कृष्ण जी ने युद्ध होने से पहले अर्जुन को गीता का उपदेश दिया तथा इस एकादशी के बारे में बताया था और कहा कि हे अर्जुन, जो कोई इस युद्ध में मृत्यु को प्राप्त होगा उसे इस जीवन से मुक्ति मिल जाएगी, अतः तुम उनको मुक्ति दिलाने के लिए युद्ध करो। मोक्षदा एकादश व्रत कथा। एक समय गोकुल नामक राज्य जिस पर वैखानस नामक राजा राज करता था, राजा का यह राज्य बहुत विशाल होने के साथ वहां की प्रजा सभी प्रकार के सुख भोग रही थी तथा राज्य में चारों वेदों के ज्ञाता ब्राह्मण देव भी निवास करते थे। एक दिन राजा ने अपने स्वप्न में देखा कि उसके पिता नरक में दुख झेल रहे हैं। वह बड़ा आश्चर्य हुआ। सुबह होते ही राजा ने राज्य के सभी विद्वान ब्राह्मणों को दरबार में बुलवाया और कहा कि आज रात को मैंने सपनों में मेरे पिताजी को नरक में कष्ट उठाते हुए देखा है। उन्होंने कहा कि पुत्र, मैं नरक में दुख झेल रहा हूँ, तुम मुझे यहाँ से मुक्त करावा दो और तभी से मैं बहुत ज्यादा बेचैन हूँ। हे ब्राह्मण देवताओं, कृपा करके मुझे कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे मेरे पिताजी को नरक से मुक्ति मिलकर स्वर्ग मिल जाए। ब्राह्मण देवताओं ने कहा, हे राजन, तुम्हारे राज्य की सीमा के बारह ऋषि पर्वत का आश्रम है और ऋषि पर्वत चारों वेदों के ज्ञाता व भूतकाल, भविष्यकाल तथा वर्तमान काल देखकर बता सकते हैं और आपकी इस परेशानी का हल वो की बताएंगे। उसके बाद राजा वैखानस ऋषि पर्वत के आश्रम में गया और मुनिश्रेष्ठ पर्वत को प्रणाम किया और अपनी बात ऋषि पर्वत के सम्मुख रखी। ऋषि पर्वत ने अपनी आंखें बंद करके उनके पिता का भूतकाल देख लिया और कहने लगे, हे राजन, मैंने मेरी योग माया से तुम्हारे पिता के सभी कुकर्म देखे हैं। उन्होंने अपने पूर्व जन्म में कामातुर होकर भी एक पत्नी को रति दी, किंतु सौतली पत्नी के कहने पर अपनी दूसरी पत्नी को ऋतुदान मांगने पर भी नहीं दिया। उसी पाप का फल तुम्हारे पिताजी आज नरक में दुख झेल रहे हैं।
राजा ने ऋषि पर्वत से इसका कोई उपाय पूछा। तब ऋषिवर ने कहा, हे राजन, तुम अपने पिता को नरक से मुक्ति दिलाने के लिए प्रतिवर्ष तुम्हें मार्गशीर्ष की एकादशी का व्रत रखना होगा। यदि तुम मार्गशीर्ष माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी मोक्षदा एकादशी का व्रत पूर्ण विधिवत रूप से करोगे तो तुम्हारे पिताजी को नरक से मोक्ष मिल जाएगी। ऋषि पर्वत के ऐसा वचन सुनकर राजा अपने राज्य में गया और अपने पूरे परिवार के साथ मार्गशीर्ष महीने की एकादशी का व्रत किया तथा यथाशक्ति ब्राह्मणों व गरीबों को दान दक्षिणा दी। राजा ने अपने पूरे परिवार के साथ मोक्षदा एकादशी का व्रत किया, जिसके प्रभाव से उसके पिता को मुक्ति मिल गई। उसके पिता स्वर्ग जाते समय राजा अर्थात अपने पुत्र से कहने लगे, हे पुत्र, तुरा कल्याण हो। यह कहते हुए अपने पुत्र को आशीर्वाद देते हुए स्वर्गलोक को चले गए। प्यारे दोस्तों, इस संसार में जो कोई स्त्री व पुरुष पूर्ण विधिवत रूप से मार्गशीर्ष माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत रखेगा, उसकी सभी पाप दूर हो जाएंगे तथा अपने पूर्वजों को मुक्ति भी मिल जाएगी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस मोक्षदा एकादशी व्रत वाले दिन गीता पाठ का अनुष्ठान करना चाहिए।